दोस्तो यार हम जिसके लिए वेट कर रहे थे होंडा के तरब से एक्टिवा इलेक्टरिक स्कूटर ये मार्च महिने में आने वाली थी लेकिन आदा महिना जो ये मार्च का जा चुका है तो क्या हुआ इसके उपर काफी कुमेंट आ रहे थे इसके उपर काफी कुश्चन आ देखना क्योंकि इसके उपर हम डीपली बात करने वाले हैं दोस्तो अल्रेडी होंडा की फर्स इलेक्ट्रिक स्कूटर फिर से डिलाई हो चुकी है तो अचली डीटल में बात करते हैं सबसे पहले गाईज कंपनी ने जैनवरी दोजार चोविस को बोला था एंड यह में फेक हो चुका है और दोस्तों हमने इनके ओफिशल वेबसाइट पर भी चेक किया लेकिन उस पर कुछ भी अपडेट जो लॉंच डेट के उपर नहीं है लेकिन हाँ होंडा का जो एक्टिवा इवी आने वाला है जो कंपनी ने फर्स कौटर एंड सेकंड कौटर बोला था उसका मतलब यह है कि जैनुवर से लेकर मार्च तक फर्स कौटर होता है अभी तो फर्स कौटर में नहीं आने वाली है लेकिन जो सेकंड कौटर होगा जैसे की एप्रिल 2024 से लेकर जून 2024 तक इसको आप बोल सकते हो लेकिन यार इसके उपर अपडेट क्या है ये सब से पहले हमने देखने के कोशिश की एक आर्टिकल हमें देखने को मिला बाइक देखो डट कॉम पर देखा तो वहाँ पर जून 2024 मतलब सेकंड कौटर में एप्रिल से लेकर जून 2024 तक एक्टिवा ईवी इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी लेकिन इसके उपर हमारे काफी स्कूडर आएगी लेकिन इसको थोड़ा सा टाइम लग सकता है इसके पीछे रिजन काफी सारे रिजन है जिसकी फर्स तो होंडा जो है ट्रष्टेड कंपनी है कोई पी चोटी मोटी कंपनी नहीं नहीं है तो यह कहा पर भी कंप्रुमाईज नहीं करने वाली है टाइम थो आएगी इलेक्ट्रेक स्कूटर जब इंडिन मार्केट में अफिशली अनॉंसमेंट कमपनी करेगी तब जाकर काफी कस्टमर रुख सकते है बट फिलाल के लिए कमपनी ने जो पहले अनॉंसमेंट किया था सेकेंड कॉटर तक आपको वेट करना पड़ेगा जो होंडा की इलेक्ट्रिक स्कूटर में जो बात है जिसे की बैटरीज की हो गई जो लाइफ बैटरी की मिलने वाली है वो कोई भी ब्रैंड आपको इतनी अच्छे क्वालिटी की बैटरी लाइफ नहीं देने वाला है चाहे वो इसका मट्रेल कॉलिटी हो जो बिल्ड कॉलिटी हो गई इसे काफी सारे पॉइंट है, जो की hundred की electric scooter मी देखने को मिलने वाले है जो की दूसरी company में काफी कम ही देखने को मिलते है सो मेरा तो कहना काई यही है इसके लिए काफी कस्टमर रुके है तीन चार महेने के असपास थोड़ा सा और रुक सकते हो तो आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकती है होंडा की इलेक्टरक स्कूटर अगर आपको जल्दी से जल्दी लेनी है तो आप दूसरी EV के तरब जा सकत हो लेकिन जब एक्टिवा EV इंडियन मार्केट में आएगी तो इंडियन मार्केट में भूम करने वाली है काफी ब्रैंड को यह टकर दे सकती है बट आएगी तो यह कंफरम है उसके लिए आपको और थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा तो यार दोस्तों आपको क्या लगत करने की कोशिश की है तो चल यार मिलते हैं भी नेक्स वीडियो में